लोकसभा चुनावों का बिगुल बजते ही हर कोई वोटरों को लुभाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगा रहा है। फिर क्या नेता क्या अभिनेता, वोटरों को लुभाने के लिए लग्जरी कार में घूमने वाली Dream Girl भी अब खेतों में फसल काटती नजर आ रही हैं। HEMA MALINI बॉलीवुड के ग्लैमर से निकलकर चुनाव जीतने के लिए गांव-गांव घूम रही हैं। इतना ही नहीं, HEMA MALINI खेतों में जाकर एक बार फिर फसल काटती दिखाई दी। हेमा ने ऐसा पहली बार नहीं किया कि उन्होंने खेत में जाकर फसल काटी हो। इससे पहले भी दो हज़ार चौदह के लोकसभा चुनाव में हेमा ने खेत से फसल काटी थी और इस तरह हेमा ने लोगों के दिल में अलग जगह बनाई और वोटरों को पहले भी ऐसा करके खूब लुभाया था। HEMA MALINI वैसे तो बड़ी स्टार हैं और धूप में निकलने से पहले ही उनके समर्थक छाता लेकर उनके साथ चलते हैं। आज HEMA MALINI ने Govardhan इलाके में रोड शो किया। इस रोड शो के दौरान भी HEMA MALINI लग्जरी कार में सवार थीं और उनके समर्थक उनके ऊपर छाता लेकर धूप से उन्हें बचाते नजर आए। लेकिन मामला वोटों का है तो हेमा एक बार फिर बिना छाता के ही खेतों में जाकर फसल काटती नजर आईं। और हो भी क्यों ना, आखिर मामला वोटों का है तो हर कोई अपने अंदाज में वोटरों को लुभाने लगा है। ऐसे में भला HEMA MALINI भी कैसे पीछे रहती। Govardhan से गोपाल कृष्ण दुबे की रिपोर्ट।
का, मतलब काटने का मैंने कोशिश किया कैसा कटता है। इस हम लोग इसका आदी नहीं है। जब मैं ऐसा गांव में जाती हूँ, वैसे भी ये पिछले पाँच साल में भी कभी कभी बीच में जाती थी। आज एकदम ऐसा गोल्डन कलर का जो गेहूं का जो सुंदर सा दिख रहा था, उसके साथ मुझे बहुत ही मन लग रहा था मैं भी जाकर थोड़ा सा कुछ करूं। तो वैसे मैंने किया था, उसका फोटो निकाला इन लोगों ने, वो डाला था।
बाकी मैडम बात की जाएगी जैसे ग्रामीण परिवेश में रहने वाली जो महिलाओं से आपकी बात हुई होगी, क्या कुछ रहा?
हाँ जी, क्या रहा, वो, वो लोग बड़े प्यार से बहुत मान सम्मान के साथ मुझे welcome किया हर गांव में। I think nearly दस गांव में हम गए थे आज रोड शो जैसा।
मैडम अब बात की जाए चुनावों को लेकर कि आप किससे बीच का मुकाबला समझती हैं अपने आप का?
आ, हाँ जी, किसके बीच का?
जो चुनाव है, चुनाव में दो दिग्गज नेता भी आपके सामने हैं आज की तारीख में।
हम्म किस हम्म जो भी खड़ा रहे हैं हमें कोई परवाह नहीं है, क्योंकि हम जो विकास हम लोगों ने जो किया, जो मोदी साहब ने जो मोदी जी ने जो भी कराया है पूरे देश के लिए, पूरा देश उनके साथ है, बच्चा बच्चा उनके साथ है। तो हमें किस बात की फिक्र कुछ नहीं है, क्योंकि हम मैंने भी यहाँ पे मथुरा में इतना काम किया है, वो भी बहुत प्रशंसनीय काम किया है। मुझे बहुत गर्व है कि मैं ब्रज में आकर इतना काम किया है, तो उसके लिए मुझे वोट मिलेगा, ज़रूर मिलेगा, मुझे सबसे ज़्यादा मिलेगा। आ, विपक्ष के लोग जो उसका उनका उनका काम है वो it's okay.
Modi ji ने भी।